हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी Dice का कॉन्सेप्ट। तो Dice क्या होता है, मेरे पास है नहीं तो मैंने खुद बना लिया है एक, मैं आपको दिखा देती हूँ। आपने लूडो खेली होगी तो इसकी सिक्स साइड होती है, one two three four five and six, ठीक है। तो हम इसको ऐसे करके फेंकते हैं तो इसको Dice बोला जाता है, ठीक है। तो ये करता क्या है, कह रहा है कि हमें इससे निकालनी है प्रोबेबिलिटी। तो जब हम Dice से खेलते हैं तो हमारा थ्री भी आ सकता है, फोर भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। तो कहीं ना कहीं ये भी संभावना से जुड़ा है, इसीलिए प्रोबेबिलिटी में इसका यूज़ होता है। तो पहला क्वेश्चन समझते हैं। कह रहा है Dice is thrown, एक गिट्टा फेंका जा रहा है। तो जैसे ही मैंने एक गिट्टा फेंका, मैंने अभी आपको ये दिखाया, ठीक है। तो ये इसमें हमने देखा कि इसमें जो सैम्पल स्पेस है इसके कितनी चीज़ें आ सकती हैं, इसमें छः चीज़ें आ सकती हैं। क्या क्या, one two three four five six, ठीक है। तो जब हम एक Dice फेंकते हैं तो हमारी सिक्स चीज़ें आ सकती हैं, one two three four five six. हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी है प्राइम नंबर की। तो स्टूडेंट प्राइम नंबर क्या होते हैं, प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जिसके सिर्फ दो फैक्टर होते हैं, वरना आप ऐसे याद कर सकते हो जो सिर्फ अपनी टेबल में आते हैं ना उन्हें प्राइम नंबर बोलते हैं, ठीक है। तो अगर मैं प्राइम नंबर देखूं, ठीक है, किसमें से, इन्हीं में से, तो प्राइम नंबर कौन कौन से हैं, एक तो टू, ठीक है, इसके दो फैक्टर हैं, या तो टू या तो वन, ये इन दोनों के अलावा और किसी में नहीं आता। वन जो है वो सिर्फ उसका फैक्टर जो होगा वो एक ही होगा और किसी के टेबल में नहीं आता, इसलिए आपने प्राइम नंबर के लिए देखना है दो फैक्टर होने चाहिए, दो टेबल में आनी चाहिए। तो वन और टू इन दो टेबल में आता है टू। नेक्स्ट थ्री भी एक प्राइम नंबर है क्योंकि वो थ्री की टेबल में आता है प्लस वन की टेबल में आता है। फोर नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि ये वन के टेबल में आता है, टू की टेबल में और फोर की टेबल में। तो ये दो से ज़्यादा फैक्टर हो गए। तो जिनके सिर्फ दो फैक्टर होते हैं ना एग्जैक्ट, वो प्राइम नंबर होते हैं। तो अभी तक कौन कौन है प्राइम नंबर, टू है, थ्री है और फाइव है। तो ये तीन नंबर होते हैं, कौन कौन से, टू, थ्री और फाइव। तो टोटल सैम्पल स्पेसेस जो हैं वो सिक्स हैं, प्राइम नंबर कितने हैं, थ्री। तो अगर हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी है, probability of getting prime number, तो हम क्या लिखेंगे, prime number upon total number of outcomes. तो प्राइम नंबर कितने थे, तीन थे, इधर लिख देती हूँ, और टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने थे, सिक्स। तो one upon three upon six is one upon two which is zero point five. तो इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी आई, जीरो पॉइंट फाइव। ओके, तो अगर मैं इसमें थोड़ा सा चेंज करती हूँ क्वेश्चन में, हम क्वेश्चन बोलते हैं कि ना आप इवन नंबर की भी प्रोबेबिलिटी निकालो, ठीक है, तो इवन नंबर वो होते हैं जो टू की टेबल में आते हैं, ठीक है, या टू से डिविजिबल हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस सैम्पल स्पेस में से देखूं तो टू, फोर और सिक्स ये ऐसे नंबर हैं जो टू की टेबल में आते हैं, राइट। तो अगर हमें इसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है तो हम क्या लिखेंगे, probability of getting even number, right. और इवन नंबर कौन कौन से हैं, वन टू थ्री, और टोटल नंबर ऑफ आउटकम कितने हैं, सिक्स, तो वन अपॉन टू, इसकी भी प्रोबेबिलिटी कितनी आई, जीरो पॉइंट फाइव। अब क्वेश्चन बोलता है कि ऑड नंबर की प्रोबेबिलिटी निकालो, तो ऑड नंबर कौन कौन से होते हैं, जब एक डाई को फेंका जाता है, एक तो वन, थ्री और फाइव। ऑड नंबर वो होते हैं जो टू की टेबल में नहीं आते, और इवन नंबर वो होते हैं जो टू की टेबल में आते हैं। ओके, तो probability of getting odd number क्या आएगा, odd number upon total number of outcomes. Odd number कितने हैं, three, one two three, total कितने आ रहे थे, सिक्स, सैम्पल स्पेसेस कितने हैं, सिक्स, तो उसे नीचे रखेंगे, कट करा one upon two, zero point five. तो इस तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है dice is thrown, find the probability of getting a multiple of two और थ्री। एक गिट्टे को फेंका जाता है, ठीक है, ये हमने फेंक दिया। कह रहा है कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि Dice पे टू की टेबल वाला टर्म आए और थ्री की टेबल वाला टर्म आए, यानी कि वो डिजिट आए जो टू की टेबल में भी आती हैं और थ्री की टेबल में भी आती हैं। तो सबसे पहले तो हम सैम्पल स्पेस लिख लेते हैं। सैम्पल स्पेस हमें पता ही है कि जब एक डाई फेंका जाता है तो ये होते हैं। तो इनमें से कौन से नंबर हैं जो टू की टेबल में आते हैं, एक तो टू, फोर और सिक्स, और थ्री की टेबल में आने वाले नंबर थ्री और सिक्स, क्योंकि सिक्स मैं ऊपर ले चुकी हूँ इसलिए डबल काउंट नहीं होगा, एक ही बार होगा। तो अगर हम देखें मल्टीपल ऑफ टू और थ्री तो क्या आएगा, टू, थ्री, फोर और सिक्स, ठीक है। तो हम प्रोबेबिलिटी देखें of getting multiple of two और थ्री क्या होगा, वन टू थ्री फोर, और टोटल कितने हैं, सिक्स। इसको हम कैंसिल करेंगे two upon three. Okay, second part इसका कह रहा है, ये फर्स्ट पार्ट हो गया, सेकंड पार्ट कह रहा है a number greater than four, एक नंबर जो चार से बड़ा हो, तो नंबर ग्रेटर than four. तो चार से बड़ा नंबर सिर्फ पाँच होता है और छः होता है, है ना। इक्वल नहीं बोल रहा, वो बोल रहा चार से बड़ा, तो पाँच और छः। तो प्रोबेबिलिटी अगर हम निकालें of number greater than four, तो क्या क्या होगी, वन टू टू अपॉन, और टोटल नंबर कितने हैं सिक्स, तो यानी कि वन अपॉन थ्री। तो इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व होगा। आगे बढ़ते हैं। तो अब हमने वन डाई वाले क्वेश्चन कर लिए हैं, इसी तरीके से आते हैं, ज़्यादा टफ नहीं आते। जो क्वेश्चन मोस्टली बनते हैं ना वो टू Dice से बनते हैं आपके, यानी कि जब दो गिट्टे फेंके जाते हैं। तो देखो कैसे फेंके जाते हैं। सपोज करो ये दो गिट्टे हैं, वन आ रहा है एक पे और एक पे क्या आ रहा है टू, या मतलब आगे वाला फिक्स है, सेकंड वाला चेंज हो रहा है, वन, फिर क्या आ गया टू, फिर थ्री, फिर फोर, इस तरीके से टू आ गया, फिर थ्री आ गया, फिर जब दोबारा फेंका तो फोर आ गया, फाइव आ गया एंड then six आ गया। तो क्या हो रहा है कि आगे वाला फिक्स है और पीछे वाले चेंज हो रहे हैं। नेक्स्ट अब सेकंड नंबर लेके आते हैं हम, वन सेकंड, ये सेकंड है, और फिर अगेन यहाँ पर क्या हो रहा है, one two one two three four five six, पीछे वाले चेंज हो रहे हैं। तो बेसिकली इसका जो सैम्पल स्पेस है वो कैसे बनेंगे मैं आपको समझाती हूँ। देखो फॉर्मूला क्या था, जब हम गिट्टा उछाल, जब हम कॉइन उछालते थे टू की पावर एन, इसमें फॉर्मूला होता है सिक्स की पावर एन। अगर यानी कि एन होता है कितनी बार उछाला, जब हमने एक बार उछाला था तो हमारे आउटकम्स कितने आ रहे थे छः। अब जब हमने दो बार उछाला तो आउटकम कितने आएँगे six into six thirty six. कैसे मैंने आपको समझा दिया, अगर मैं इसका सैम्पल स्पेस बनाऊं तो काफ़ी बड़ा बनेगा, ठीक है। कैसे देखिए, पहले वाले पे वन आ रहा है जैसे कि मैंने आपको समझाया, राइट, पहले वाले पे वन आ रहा है और दूसरे वाले पे क्या आ रहा है वन, तो क्या हो गया वन वन, ओके। तो यहाँ लिख लेते हैं। फिर जब हमने दोबारा फेंके इसे तो अगेन वन आ रहा है इस वाले पे, और इस पे क्या आया टू, तो नेक्स्ट क्या आया वन और टू, अगेन इस पे वन ही आ रहा है बट इस पे चेंज हो रहा है। सपोज अब आ गया थ्री, ओके, तो वन थ्री, फिर क्या आ गया वन फोर, वन फाइव और वन सिक्स। अब क्या हो गया, आगे वाला चेंज हो रहा है और क्या हो रहा है उस पर टू, और पीछे वाला अगेन चेंज हो रहे हैं वन, फिर क्या आएगा टू थ्री फोर। तो इस तरीके से क्या हो जाएगा two one two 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 three, और इस तरीके से हम सैम्पल स्पेस बना देंगे।
तो आप वीडियो पॉज करके बना सकते हैं। तो इस तरीके से ये सैंपल स्पेस बन चुके हैं टू Dice के, और इसको गाइस आपने बना लेना है, ठीक है। तो ये कह रहा है कि पहला क्वेश्चन है कि जो सम ऑफ नंबर्स है ना वो कितना आना चाहिए, सेवन, यानी कि दो गिट्टों को फेंकने पे सेवन आना चाहिए। तो अगर एक डाई पे वन आ रहा है और दूसरे पे सिक्स आ रहा है तो यानी कि इन दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आएगा, सेवन। तो इसी तरीके से आपने बनाना है, क्या करना है, वन सिक्स, ठीक है। और कौन कौन सी टर्म है ढूंढो जो सेवन बनाती है, ठीक है। Next is two five, next three plus four seven, next four plus three, ठीक है, नेक्स्ट फाइव टू, नेक्स्ट सिक्स और वन। तो ये सारी टर्म्स जो है वो सेवन बनाती है। कितनी टर्म्स हो गई, तो हम पहले लिख लेते हैं sum of number is seven, कितनी है वो, one two three four five six, six terms है, ठीक है। तो आप लिख भी सकते हो इनको कौन कौन सी है वो ब्रैकेट में, one six, one second, two five, three four, four three, five two और सिक्स और वन। ओके, तो अगर हम इसकी प्रोबेबिलिटी निकालेंगे of sum of number is seven, क्या आएगा, sum of number is seven upon total number of times dice thrown, ठीक है। तो अब हम देखेंगे तो सिक्स आ रहा था, राइट, छह नंबर ऐसे होते हैं जिन पे सेवन सम बनता है, अपॉन टोटल कितने थे ये आउटकम्स, थर्टी सिक्स। जब आप इन सबको काउंट करोगे तो थर्टी सिक्स आएगा, तो क्या आएगा, इसको कैंसिल करेंगे वन अपॉन सिक्स। गाइज ये जो प्राइम नंबर वाला कॉन्सेप्ट है ना, ये अभी आप रहने दीजिए, ठीक है। हम सी पार्ट निकालते हैं। सी बोल रहा है कि वन आने की क्या संभावना है। अब ये देखो कि वन तो कभी आ ही नहीं सकता सम, क्योंकि अगर मैं सबसे कम वाले को भी प्लस करूंगी वन और वन, तब भी जो सम आएगा ना इनका टू आएगा। तो इसकी प्रोबेबिलिटी अल्टीमेटली क्या हो जाएगी, इसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी ज़ीरो। मैं समझाती हूँ कैसे। अब जैसे कि मैंने आपको सैम्पल स्पेस में दिखाया कि जो मिनिमम है, सबसे छोटा टर्म जो आएगा दोनों डाई पे, वो आएगा वन और वन, और इन दोनों को भी अगर प्लस करा जाता है तो टू आता है। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि सम जो है वो कितना आना चाहिए, सम आना चाहिए वन, तो वन तो आ ही नहीं सकता, राइट। तो ऐसी तो ज़ीरो है प्रोबेबिलिटी इसकी। तो हम प्रोबेबिलिटी अगर निकालें of getting sum one तो क्या होगी? Zero upon thirty six which is ultimately zero. तो जो बी पार्ट है गाइस अभी रहने दीजिए, वो मैं आपको बाद में समझाऊंगी, थोड़ा ट्रिकी है वो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। कह रहा है दो Dice को एक साथ फेंका जाता है, प्रोबेबिलिटी बताओ कि जो इनका डिफरेंस है ना नंबर्स के बीच में वो टू आना चाहिए। यानी कि जब मैं माइनस करती हूँ, ठीक है, एक नंबर को दूसरे नंबर से, तो उनका जो डिफरेंस है वो कितना आना चाहिए, वो आना चाहिए टू। फॉर एग्जाम्पल ये वन है और मैं इसको माइनस करती हूँ थ्री में से, तो थ्री में से वन गया, कितना आया टू। तो इस तरीके से आना चाहिए। तो अब आप ये देखो कि कितने नंबर हैं, एक तो ये नंबर हो गया थ्री माइनस वन टू, और कौन सा नंबर है, और नंबर है four minus two is two, three minus five minus three is two, three minus one, four minus two, four minus six, five minus three और सिक्स माइनस फोर। ये सारे नंबर्स हैं जो बेसिकली माइनस करने पे इनका जो आंसर आता है वो टू आता है। तो जो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स है वो कितने हैं, टोटल आउटकम्स वो है आपके थर्टी सिक्स, और difference of number of two dice कितना है इज टू, कितने हैं वो काउंट करो, one two three four five six seven eight, वो है एट। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे, प्रोबेबिलिटी निकालेंगे, तो कैसे लिखेंगे, that the difference of the number on the two dice is two, कितना आएगा एट, और total number of outcome thirty six, इसे कैंसिल करेंगे तो आएगा टू अपॉन नाइन और यही हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी पढ़ते हैं। कह रहा है Dice इज थ्रोन ट्वाइस, एक इट्टे को दो बार फेंका जाता है, प्रोबेबिलिटी निकालो कि जो सम है वो सेवन है। तो हम यही वाले सैम्पल स्पेस ले लेते हैं इस वाले क्वेश्चन के। तो जो हमारा सम है ना वो सेवन आना चाहिए, यानी कि वन और सिक्स को प्लस करूंगी तो क्या आएगा, सेवन आएगा, राइट। और टू और फाइव को प्लस करूंगी तो क्या आएगा, सेवन आएगा। और जितने भी नंबर हैं वो आप देखो, थ्री और फोर, नेक्स्ट फोर और थ्री, नेक्स्ट फाइव और टू, नेक्स्ट सिक्स और वन। तो ये जितने भी नंबर्स हैं ये क्या बना रहे हैं, सेवन बना रहे हैं। तो हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कैसे करेंगे, हम लिखेंगे कि टोटल आउटकम्स कितने होते हैं, थर्टी सिक्स और सम ऑफ सेवन कितने हैं? डिजिट लिख देती हूँ मैं आपके सामने, one six two five three four four three five two और सिक्स वन। ये सारे नंबर हैं जो सेवन बनाते हैं। टोटल कितने हो गए ये? सिक्स। तो अगर मेरे को प्रोबेबिलिटी निकालनी हो ऑफ सम ऑफ सेवन, तो हम क्या करेंगे, इसको ऊपर रखेंगे और टोटल को नीचे रखेंगे और कैंसिल करेंगे तो क्या आएगा, one upon six. Second part में वो बोल रहा है the sum of greater than ten, यानी कि जो सम है ना दस से बड़ा आना चाहिए। तो अगेन सैम्पल स्पेस की तरफ नज़र डालते हैं, किस किस चीज़ को प्लस करके टेन से बड़ा आ रहा है। तो एक तो ये वाला नंबर है, फाइव और सिक्स को प्लस करेंगे इलेवन आएगा, सिक्स और फाइव को प्लस करेंगे इलेवन आएगा, सिक्स और सिक्स क्या होता है ट्वेल्व। तो ये तीन नंबर है जो दस से बड़ा आ रहा है, जिनको हम प्लस करेंगे तो टेन से क्या आएगा, बड़ा आएगा। तो हम लिख लेते हैं इसे, क्या लिखते हैं कि sum of greater than ten, कौन कौन सी डिजिट थी वो, सिक्स फाइव, फाइव सिक्स और सिक्स सिक्स, टोटल थ्री थी। तो प्रोबेबिलिटी अगर निकालें sum of greater than ten तो कितनी आएगी, थ्री अपॉन थर्टी सिक्स, यानी कि वन अपॉन ट्वेल्व। तो ये इसका आंसर होगा। लास्ट है five will not come up either time, five नहीं आना चाहिए। ओके, तो क्वेश्चन बोला था कि फाइव नहीं आना चाहिए, तो सैम्पल स्पेस में देखते हैं। आप ये देखो कि कितने नंबर हैं ऐसे जिसमें फाइव आ रहा है, ठीक है। तो अगर आप ये पूरी लाइन देखोगे इसमें फाइव आ रहा है, इधर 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 इधर, और ये वाली पूरी लाइन देखोगे तो इसमें भी फाइव आ रहा है, ठीक है। तो काउंट कर लो कितने डिजिट है, one two three four five six. इसको एक ही बार गिनना है, दो बार मत गिन लेना, ठीक है। तो सिक्स इस लाइन में हो गए, सेवन एट नाइन टेन इलेवन। तो टोटल ऐसे नंबर हैं जिसमें फाइव आते हैं, ठीक है। अब बाकी जितने भी नंबर है ना वो क्या होंगे जिसमें फाइव नहीं आता। तो अगर मैं देखूं कि फाइव नहीं आता वो निकालना है, five one second will not come up, तो टोटल थर्टी सिक्स होते हैं, थर्टी सिक्स में से ग्यारह ऐसी डिजिट थी जिसमें फाइव आ रहा था, हमने माइनस कर दिया, तो माइनस करने पे हमारा जो आएगा वो आएगा ट्वेंटी फाइव। ओके, तो प्रोबेबिलिटी हमने निकालनी थी किसकी, five will not come up. तो ऐसे कितने नंबर थे, ट्वेंटी फाइव, और टोटल कितनी है, थर्टी सिक्स। तो जब हम इसे कैंसिल करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो गाइज इसमें से एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो बनता है, मैं इसमें फोर्थ पार्ट जोड़ लेती हूँ, वो आता है डबलेट के ऊपर। ओके, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप टिक कर लो, पक्का पूछेगा क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है कि डबलेट, डबलेट मतलब है कि दोनों ही डाई पे सेम नंबर आ रहे हैं। मतलब अगर पहले वाले पे वन आ रहा है ना तो दूसरे पे भी वन ही आ रहा है फेंकने पे। फिर जब इसका चेंज हो रहा है, इसका टू आ रहा है, तो सेकंड वाले पे भी क्या आ रहा है, टू ही आ रहा है, तो दोनों पे सेम सेम नंबर आ रहे हैं। तो डबलेट अगर मैं बोलूँ इस तरीके से होगा, देखो पहले पे वन, दूसरे पे भी वन, फिर two two, three three, four four, five five और सिक्स सिक्स, यानी कि दोनों पे सेम नंबर आ रहे हैं। ओके, तो अगर हम इसकी प्रोबेबिलिटी निकालें, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग डबलेट क्या होगी, बड़ा ही आसान है, doublet upon total number of outcomes, right. तो डबलेट कितनी है, सिक्स है, total number of outcome thirty six, cancel करेंगे वन अपॉन सिक्स, और यही हमारा।